Hello friends, yagyadev classes में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा आप सभी जानते हो कि हमने agriculture supervisor के लिए एक डेली क्विज के नाम से सीरीज चला रखी है, जिसमें हम इलेवन ट्वेल्थ क्लास की बुक में जितने भी चैप्टर दिए होते हैं उन चैप्टरों से संबंधित जितने भी क्वेश्चन बनते हैं उन सभी क्वेश्चनों को देख रहे हैं, जिससे क्या है वहाँ से कोई भी क्वेश्चन अगर आता है तो वो आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। तो इसी के क्रम में आज हम लेके आए डेली क्विज का पार्ट नंबर फाइव, जिसमें क्या रहने वाला है ट्वेल्थ क्लास का चैप्टर नंबर फाइव। इसमें क्या करेंगे हम, इसमें जो शुष्क खेती से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उन सभी क्वेश्चनों को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इसका जो पहला क्वेश्चन है वो है, हमारे देश में कुल शुद्ध कृषि क्षेत्र का लगभग कितना प्रतिशत क्षेत्र वर्षा पर निर्भर है। जो हमारे देश में कुल शुद्ध कृषि क्षेत्र है ना, जहाँ पर कृषि की जाती है, उसका कितना परसेंटेज भाग है जो कि केवल वर्षा पर निर्भर है, तो कितना परसेंटेज भाग है, तो है अट्ठावन परसेंट यानी फिफ्टी एट परसेंट। पहले का option B is right answer. अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, केंद्रीय बारानी कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ पे स्थित है? जो केंद्रीय बारानी कृषि अनुसंधान संस्थान है ना, वो कहाँ पे स्थित है? तो ये स्थित है हैदराबाद में। तो दो का option D is right answer. अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, गंगानगर एवं हनुमानगढ़ कृषि, कृषि जलवायु खंड के अंतर्गत आते हैं। जैसा आप सभी जानते हो कि राजस्थान को दस कृषि जलवायु खंडों में बांटा गया है, तो उनमें से जो गंगानगर हनुमानगढ़ है वो कौन से कृषि जलवायु खंड में आते हैं? तो ये आते हैं फर्स्ट बी में। तो तीन का option B is right answer. बात करें फर्स्ट ए की, तो इसमें कौन कौन से आते हैं? इसमें आता है बाड़मेर और जोधपुर। फर्स्ट सी की बात करें, बीकानेर, जैसलमेर, थोड़ा सा भाग चूरू का। और ये सबसे कृषि जलवायु खंड है ना, सबसे बड़ा कृषि जलवायु खंड कौन सा? फर्स्ट सी। और सेकंड ए में कौन सा आता है? चूरू, सीकर और झुंझुनू, यानी शेखावाटी क्षेत्र वो किसमें आते हैं? सेकंड ए में। और जो भी कृषि जलवायु खंड है ना जितने भी, उनकी एक अलग से वीडियो बना देंगे, जिससे क्या सारा कवर वहाँ से हो जाएगा। कोई भी क्वेश्चन अगर कृषि जलवायु खंड से आएगा तो उससे बाहर नहीं आएगा, वो वीडियो आपको जल्दी मिल जाएगी। अब देखते हैं next question. Question number four, Rajasthan में कृषि योग्य भूमि का कितना प्रतिशत भाग वर्षा पर आधारित है? ऐसे उसमें तो पूछा था कि भारत का कितना प्रतिशत है, तो अट्ठावन परसेंट। और राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में कितना प्रतिशत भाग है जो वर्षा पर आधारित है, तो ये सत्तर परसेंट। तो फोर का option D is right answer. अब देखते हैं next question. Question number five, ICAR ने राजस्थान को कितने कृषि जलवायु खंडों में विभक्त किया है? जो आईसीआर है, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, उसने राजस्थान को कितने कृषि जलवायु खंडों में विभक्त किया है? तो कितनों में किया है? ये किया है दस में। तो पाँच का option A is right answer. अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, राजस्थान की औसत वार्षिक वर्षा कितनी है? जो राजस्थान की औसत वार्षिक वर्षा है वो कितनी है? तो ये सत्तावन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। कितनी है? सत्तावन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। छः का option B is right answer. अब बात करें अगर मिलीमीटर में पूछ लेता है तो मिलीमीटर कितना हो जाएगा? पाँच सौ पचहत्तर मिलीमीटर। कितना हो जाएगा? पाँच सौ पचहत्तर मिलीमीटर। अब देखते हैं next question. Next question question number seven, मृदा में नत्रजन स्थिरीकरण में सहायक फसल है। जो मृदा में नत्रजन स्थिरीकरण में इसमें से सहायक फसल होगी वो कौन सी होगी? तो ये होगी उड़द। तो सात का option B is right answer. अब देखते हैं नेक्स्ट।
नेक्स्ट इसमें क्या है, जो शुष्क खेती के लिए फसलों की किस्में है ना, जैसे आप जानते हो कि बाजरे की पूछ लेते हैं कि आर एच बी एक सौ तिहत्तर किसकी किस्म है, यानी जो शुष्क खेती के लिए किस्म है वो किसकी है, तो बाजरे की। तो ऐसी सारी किस्मों का ये चार्ट बना रखा है, उसमें जो ट्वेल्थ क्लास की बुक है उसमें दे रखा है, ये चार्ट यहाँ पे उपस्थित है, आप सभी इसमें से देख सकते हो। और जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते थे, ज़्यादा क्वेश्चन बने नहीं इसमें से, यानी थोड़े बहुत क्वेश्चन ही है जो यहाँ से बने थे, लेकिन इसका जो सबसे मेन वो है ना वो यही है, शुष्क खेती वाला जो भी किस्म है ना, ये आप अच्छे से देख लेना, क्योंकि यहाँ से एक किस्म पूछी जा सकती है। तो आपको क्या करना है, या तो या इसका स्क्रीनशॉट ले लो, या फिर क्या करो, हमारे जो टेलीग्राम चैनल है अभी जो बनाया है, नया ही बनाया, बनाया है yagyadev classes के नाम से, आपको क्या करना है, टेलीग्राम पर जाना है और Y A G Y A D E V C L A double S E S, ये स्पेस देके ऐसे सर्च कर लेना है सेम टू सेम, तो आपको वो चैनल मिल जाएगा। या हमारी जो लिंक दी हुई है चैनल पे जाके आप अंदर अबाउट में जाओगे तो वहाँ पे इसकी लिंक भी मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप ज्वाइन कर सकते हो। तो वहाँ पे क्या है, आपको ये एक तो ये जीके के क्वेश्चन मिलने लग जाएंगे और जो भी पीडीएफ होती है वो आपको मिल जाएगी। और जीके क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप टेलीग्राम चैनल को जाके आप ज़रूर ज्वाइन कर लेना। तो thank you friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।